दोस्तों स्वागा थे आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर और आज जो है बहुत ही खुसी की बात है आप सभी लोगों के लिए जितने भी पेरामेटिकल फिल्ड से रिलेटेड स्टुडेंट हों या फिर आप काम कर रहे हों बहुत सालों से तो आप लोगों के लिए कल ही एक गुड न्यूज आया था और रात में मैं तकरीवन एक या दो बजे तक इन सारे चीजों को डेटेल में देख रहा था और सुन रहा था तो जैसा की डॉक्टर हर्ष वर्धन जी ने जो हमारे स्वास्त मंत्री हैं केंदर में तो उन्हों के द्वारा जो है एक ट्वीट किया गया था और राज्यसाब हमें जो चर्चा हुई थी और उसमें आपका ट्वीट जो है इस परकार से है कि राज्यसाब हमें व्यापक चर्चा के बाद नैशनल कमीशन फोर एलाइड एंड हेल्थ केर प्रोफेशन बिल दोहजार भी इसको धोनी मत से पास करने के लिए इस बील के दाइरे में स्वास्त सेवा से जुड़े स्वास्त कर्मियों को सामिल कर उनके पंजी करण को अनिवार किया गया है तो बहुत ही खुछी की प्राप्त करने के लिए बहुत सारे लोगों का मेहनत है और आप सभी लोगों को थेंक्स बुलना चाहिए उनके लिए कि आप आने वाले जितनी पीड़ी है या स्टुडेंट हैं जो आने वाले समय में इस पैरामेटिकल फील्ड से लेटेड कोई भी कोर्स यदी कर रहे हैं तो उनके लिए इतना एक बेसिक जो है उनके लिए एक फाउंडेशन तयार होकर के मिलेगा जिसके द्वारा वो पढ़ाई करके और अच्छे मुकाम तक पहुंच सकते हैं तो ये उनके लिए एक बहुत ही खुशी की बात है क्योंकि बहुत सालों से ऐसा चलते आ रहा है कि कुछ लोग जो है इस फिल्ड में जितने लोग काम कर रहे हैं हेल्थ डिपार्टमेंट में ऐसे कितने सारे लोग हैं जो केवल काम सीख करके अभी काम कर रहे हैं बहुत पहले से और उनके पास केवल सर्टिफिकेट या डिपलोमक जो है एविलेबल है और वो भी उस समय प बच्चे पढ़ाई तो कर लेते हैं लेकिन उनको रजिस्ट्रेशन नहीं मिलता है जिसके कारण जॉब उनको नहीं मिल पाता है और उनको मानेता प्राप्त भी नहीं मिलता है तो इससे बहुत सारे लोगों को जो है इतना बेनेफिट मिल जाएगा और दूसरा चीज यह है कि आपका सबसे बड़ी चीज है सम्मान प्राप्त होना जो आपका महनत है और जो आप करते हैं काम उसके लिए आपको सम्मानित किया जाना और आपका value रखा जाना वो सबसे बड़ी बात है और कल जब चर्चा हो रहे थे तो हम सुन रहे थे कि COVID काल के दौरान इतने सारे लोग है इसके द्वारा और आने वाले समय में बहुत सारे इसके बेनिफिट हैं तो मैं आपको थोड़ा कुछ इसमें जानकारी दूँगा तो सबसे पहले कौन-कौन सी चीजे हैं आप सभी को पढ़ना चाहिए ताकि आपको डेटेल जानकारी इसके बारे में स्वयम को होना बहुत जरूरी है जितना जादा आप नौलेज चीजों को लेंगे उनके बारे में सीखेंगे उतना जादा आप लोग जागरुक रहेंगे ठीक है केवल औ नहीं होता है और इन सब चीजों के लिए आपको चाहिए होता है जागरुक रहना और अपने समस्याओं को लेकर के रखना और समस्याओं को आप तभी रख पाते हैं जब आप एकता में या यूनिटी में रहते हैं जो कि मैं बहुत पहले से आप लोगों को बोल राओं ठी के पीछे और उन सभी सम्मानिय लोगों का हम तहे दिल से सुक्रिया करते हैं और अलग-अलग जो हमारे फिल्ड में आप लोगों को देखने को मिलता होगा कि राश्टी इस्तर पर और राज्य इस्तर पर अलग-अलग एसोसियेशन्स बने हुए हैं और इसमें सबसे प्राइडेशन हमारे फिल्ड में बहुत जाता है चाहे आप प्रामेडिकल फिल्ड में एक लेगोर्टी टेक्नोलोजिस्ट को ले लिजिए इसमें बटे हुए हैं चाहे वह गौर्मेंट जॉब कर रहे हों रेगुलर वाले या फिर सम्मीदा वाले उनका अलग है या फिर डेपार्टमेंट वाइस जितने भी लोग हैं चाहे वह रेगुलर हों सम्मीदा हों या फिर प्राइविट हों हमारा जो इस्टेडी हम लोग किये हैं वो सब एक ही है और हमारा डेजिगनेशन सेम है तो इसलिए जो है हमें अगर कुछ बात किसी के सामने सम्मुक प्रिस्त करना है तो उसके लिए है यह होना होना चाहिए कि हमारा एक्ता होना बहुत जरूरी है जिसके वज़े से हम किसी के सामने अपना बात जो है आसानी से रख सकते चीज होना बहुत सब्सक् puck नहीं है और अगर कोई बात हमारे पास कोई समस्या है तो उसको हम अच्छे तरीके से presentation दे सकते हैं किसी के थुरू तो उसके लिए associations का होना और मजबूत संगठन का होना बहुत जरूरी है तो इसके लिए जो है मैं आपसे आगरे करूँगा कि हमारे जो JFMLT इंडिया के National Association for MLT and Lab Honors जो है तो इसमें मैं पहले भी आप लोगों को बोला था और अभी भी बोल रहा हूं कि इसमें National General Secretary हमारे कुमार संतो से आदो जी है और इनका मैं लिंक आपको नीचे description पे दे दूँगा जिस पर click करके आप वहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं वहाँ जानकारी ले सकते हैं कि किस तरीके से यह काम कर रहे हैं आप लोगों के लिए और आप लोगों के लिए एक बेस तैयार करके दे रहे हैं तो इसमें जरूर जुडिएगा आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है और फेस्बुक पेज का लिंक भी मैं आपको दे दूँगा जहां पर जा करके आप धेर सारी जानकारियां और एक्टिविटीज को जो है डिटेल में देख सकते हैं तो यह आप लोग जरूर कीजेगा आप लोगों से रिक्वेस्ट है मेरा और यह जो हमारा पेरामेडिकल काउंसल है इससे फाइदा आपको क्या होने वाला है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ तो जैसे कि अभी आप देख रहे होंगे अलग-अलग स्टेट में पेरामेडिकल काउंसिल कुछ स्टेट में बने हुए हैं कुछ जगे पर नहीं बने हैं तो अब आपको नेशनल लेवल पर जब काउंसिल का गठन हो जाएगा तो उससे आपको सभी को बहुत सारा बेनेफि दिया जाएगा सबसे पहले छीच तो फरजी इंस्टिट्यूट इनको जो है कोई भी ओपन नहीं कर पाएगा कोई भी मिस्टेक या गलती करता है तो उसमें भी पैनाल्टी रखा गया है इसमें तो उसकी भी संभावना इसमें नहीं रहेगा इस बात का जो है इसमें प्ले या इंस्टिट्यूट या आपके जो भी यूनिवर्सिटी है उनमें होना चाहिए और फैसलिटी क्या-क्या कंपल्सरी होना चाहिए वो सारी चीजों को इसमें देखा जाएगा और ट्रेनिंग आपका प्रोपर तरीके से हो इस बात का भी ध्यान रखा जाएगा ऐसा नही बहुत सारा बेनिफिट होने वाला है और जब आप विदेश वगरे में जॉब करने जाएंगे तो और भी ज्यादा आपके लिए उपर्चुनिटी इसमें होगा जो लोग बाहर जाकर जॉब करना चाहते हैं उनके लिए भी एक अच्छा उसर इसमें आपको मिलने वाला है और आल इंडिया में तो आपको मानिता मिलेगा ही मिलेगा तो यह सारे चीज़ें इसके अलावा भी बहुत सारे बेनिफिट हैं आपको एक सबसे बड़ी चीज तो यह है कि हमारा बात जो है अगर पैरामेडिकल फील्ड में तो इसमें बिल में जो है बहुत सारी चीज़े divide किया गया है आप लोग detail में पढ़िएगा तो आपको समझ में आ जाएगा दस category में अलग-अलग 56 syllabus जो है इसमें courses जो है वो mention करके दिया हुआ है और उनका code भी है syllabus का जो भी आपका course है उसका code भी इसमें mention किया हुआ है तो और सबसे बड़ी बात यह है कि सबसे serial number first में जो हमारा medical laboratory and life science और medical laboratory science profession का जो इसमें category है उसको mention किया गया है तो यह सबसे अच्छी बात है और इसमें आपका medical lab technologist ठीक है तो इसमें lab technician नहीं है medical lab technologist तो इस बात का आप इसे ध्यान रखिएगा इसमें mention किया हुआ है और यह आपके लिए सबसे अच्छी बात है जो हम BMLT, DMLT कर रहे हैं या फिर आपने MLT किया हुआ है तो आने वाले समय में आपके लिए degree, diploma और इसके अलावा post graduate आप करना चाहते हैं तो यह सारी चीजों की facility आपको मिलने वाला है तो बहुत ही अच्छी बात है इस bill को आप एक बार जरूर पढ़िएगा ताकि आपको detail में समझ में आ सके इसके अलावा भी बाकी अलग-अलग courses हैं उनको मैं अभी इस वीडियो में नहीं बता रहा हूँ आप लोग इसको download करके पढ़िएगा ताकि आपको समझ में आ सके कौन-कौन से course इसमें mention किये गए हैं 10 category है 56 आपके courses इसमें available हो जाते हैं जिनको इसमें mention किया गया है जो की बहुत ही महतपूर योगदान हमारे health infrastructure को मजबूत बनाने के लिए इनका सभी का योगदान होता है तो खुसी की बात है चली अच्छी बात है और आप सभी लोगों को सुक्रिया धन्यवाद जिन लोगों ने मिलकर के जो है इन सारी चीजों के लिए योगदान किया है चाहे directly हो indirectly हो आप सभी लोगों का सुक्रिया धन्यवाद इसी तरीके से हम लोग आगे बढ़ते रहें और अपने देश के लिए सहयोग करें और अपने देश की जनता का आप लोग सेवा करने के लिए हमेशा ततपर रहें जब आप इस फिल्ड में हैं मेडिकल फिल्ड में चाहे पैरामेडिकल फिल्ड में तो हमारा एक बहुत बड़ा दायत और करतवे बनता है कि हम हेल्थ इंफ्रेस्ट्रक्चर को और हमारे देश का मजबूत करें बहुत आ ऐसा नहीं है कि हमें सेलरी ज्यादा मिले तो ही हम सेवा भाव हमारे अंदर आए ऐसा नहीं है लेकिन एक जो सम्मान की बात होती है वो कहीं न कहीं अगर हमें प्राप्त होता है तो हमें बहुत अच्छा लगता है जो यह अभी हो रहा है तो इससे आप लोगों को भी एक प होता था एक सोच रहता था कि यह फिल्ड में जाने से कोई फाइदा नहीं है कुछ स्कूप नहीं है यह सारी मेंटिलिटी होता था लोगों का तो अब जो पीड़ी आएगा उनको नई जनरेशन जो आएगा उन लोगों के लिए इस फिल्ड में भरोसा होगा और अच्छे से वो लोग आकर के सीखेंगे चीजों को और अपने देश के लिए सहीओ करेंगे सेवा भाव के साथ तो यही इस वीडियो में मुझे बताना था बाकी आप डिटेल इनके बारे में जरूर एक बार पढ़िएगा इस बिल को एक बार डाउनलोड करके पढ़िए और इसको करते रहेंगे हमेशा इसी तरीके से इस चैनल के माध्यम से आप लोगों का बात जो है हम आप लोगों के साथ सेर करते रहेंगे आप लोगों के लिए जो भी बेनेफिट हो सकता है हम कोसिस करेंगे आप तक पहुंचाने की और कोई जानकारी है इंपोर्टेंट तो वो भी हम आप तक पहुचाते रहते हैं इस चैनल के माध्यम से तो हमारे साथ जरूर बने रहेगा चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए अपने दोस्तों में और मैं किलासेस बगर है और कॉंपिटिशन एक्जाम की तैयारी भी कराता हूं मेरा सेकेंड चैनल है दिनिस कुमार के ना जिल कि प्रेका एक Chili जो जो के तो हमारे से कुमार के रहुचा है अक्जाब को सब्सकराश है जो कि उ्सक्राव भी तो हरी साबहा हैी